नमस्कार दोस्तों, आपका आपके अपने चैनल में स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे आज के यानी कि 18 अक्टूबर के कुछ एक महत्वपूर्ण एजुकेशनल और एम्प्लॉयमेंट अपडेट्स के बारे में, जिसमें जो है वो आपके मेन अपडेट रहेंगे H P U B Ed counselling से रिलेटेड। इसी के साथ हम बात करेंगे H P U examination form और H P U ICDEOL U G P G admission पे एक अपडेट है उसके बारे में। साथ में ही हम लोग बात करेंगे IGNOU Examination Form का notification यहाँ पे जो है वो आउट हो चुका है उसके बारे में बात करेंगे। साथ में ही हम जो है वो Himachal Pradesh staff selection commission Hamirpur और Himachal Pradesh public service commission Shimla के कुछ एक अपडेट्स आए हुए हैं उनके बारे में जो है वो बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों करते हैं वीडियो को स्टार्ट। सबसे पहले अगर हम लोग यहाँ पे बात करें इग्नू की, तो इग्नू के यहाँ पे जो आपके टर्म एंड एग्जामिनेशन होंगे दिसंबर में, उनके एग्जामिनेशन फॉर्म यहाँ पे जो है वो आउट हो चुके हैं। तो इन एग्जामिनेशन फॉर्म के लिए जो अप्लाई करने की लास्ट डेट है वो यहाँ पे इकतीस अक्टूबर रखी गई है। तो यहाँ पे जो भी इग्नू के यूजी और पीजी के स्टूडेंट्स हैं वो यहाँ पे इक्कीस अक्टूबर तक अपने फॉर्म जो हैं वो सबमिट करवा दें। और आपके ये जो फॉर्म है वो यहाँ पे ऑनलाइन माध्यम से भरे जाएंगे। तो आप लोगों ने जो है वो इग्नू की वेबसाइट पे जाके इन फॉर्म के लिए ऑनलाइन अप्लाई जो है वो कर लेना है। अब अगर हम लोग बात करें H P U ICDEOL U G और पीजी एडमिशन्स की, तो आप लोगों को पता ही है कि एच पी यू इकाडोल के थ्रू जो है वो यूजी और पीजी की एडमिशनें चली हुई हैं, जिनके लिए अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है वो यहाँ पे 20 अक्टूबर जो है वो निर्धारित की गई है। तो यहाँ पे जो भी इच्छुक कैंडिडेट हैं जो एच पी यू इकाडोल से यूजी या पीजी करना चाहते हैं वो जल्दी से जो है वो अभी अप्लाई कर लें। इसके लिए अप्लाई कैसे करना है इस पर मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाई है जिसका लिंक जो है वो मैं आपको आई बटन पे दे दूँगा, तो वहाँ से आप देख के जो है वो अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट अब अगर हम लोग यहाँ पे H P U U G supplementary और एनुअल एग्जामिनेशन की बात करें तो जो इकाडोल जनवरी बैच है उसके एनुअल एग्जामिनेशन और जो दूसरे ग्रेज यहाँ पे अंडर ग्रेजुएट सप्लीमेंट्री एग्जामिनेशन है जो अभी नवंबर 2022 में होंगे, तो यहाँ पे एच पी यू ने उनके यहाँ पे एग्जामिनेशन सेंटर की लिस्ट जो है वो जारी कर दी है। तो आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हो डिस्ट्रिक्ट वाइज लिस्ट कि यहाँ पे कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट में कौन कौन से जो सेंटर हैं वो बने हुए हैं, तो आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हो। और बाकी जो ये पीडीएफ में है मैं अपने telegram group में जो है वो अपलोड कर दूँगा, तो आप मेरे telegram group में जाके जो है वो ये पीडीएफ चेक कर सकते हो। इसी के साथ नेक्स्ट जो आपका Shastri first second and third year के सप्लीमेंट्री एग्जामिनेशन होंगे नवंबर 2022 में, उनके जो एग्जाम यहाँ पे एग्जामिनेशन सेंटर है उनकी लिस्ट भी आ गई है, जो आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हो। यहाँ पे ये पांच कॉलेज इसके लिए बने हुए हैं। तो ये जो है वो शास्त्री के जो अभी सप्लीमेंट्री एग्जामिनेशन होंगे उनके लिए ये जो सेंटर लिस्ट है वो रहे।
नेक्स्ट अब अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे जो बीएससी नर्सिंग सेकंड, थर्ड और फोर्थ ईयर के स्टूडेंट्स हैं एनुअली और बीएससी नर्सिंग फर्स्ट ईयर के जिनके सप्लीमेंट्री एग्जामिनेशन होंगे जो इस मंथ नवंबर 2022 में होंगे, तो उसके रिगार्डिंग जो भी फ़ीस है और जो भी एग्जामिनेशन फॉर्म है, तो यहाँ पे एचपीयू ने एक नोटिफिकेशन जारी करा है कि जो आपकी फ़ीस है और जो आपका एग्जामिनेशन फीस है वो आप वो आपने असिस्टेंट रजिस्ट्रार एग्जामिनेशन तीन मेडिकल साइंस को जो है वो भेज देने हैं अट्ठाईस अक्टूबर 2022 तक। तो इसकी अप्लाई करने की लास्ट डेट जो है वो अट्ठाईस अक्टूबर 2022 से रहेगी। तो ये फॉर्म जो है वो आपके ऑफलाइन होंगे। तो आपने जो है वो जो भी यहाँ पे बीएससी नर्सिंग के कैंडिडेट्स हैं उन्होंने यहाँ पे जल्दी से अपने फॉर्म यहाँ पे फिल करके जो है वो एचपीयू अट्ठाईस अक्टूबर तक भेज देने हैं। इसी के साथ जो आपका बीएससी नर्सिंग पोस्ट बेस है उसके सेकंड ईयर के एनुअल और post base BSc nursing first year के जो भी सप्लीमेंट्री एग्जामिनेशन है वो नवंबर 2022 में होंगे। उस और इसके रिगार्डिंग जो भी एग्जामिनेशन फॉर्म है और जो भी फीस है वो अपने सेम एड्रेस पे जो आपका assistant registrar examination third medical science जो है रहेगा, तो उस पर जो है वो आपने बाय पोस्ट यहाँ पे अट्ठाईस अक्टूबर तक जो है वो ये फॉर्म भेज देने हैं। और इसी के साथ अगर हम यहाँ पे बात करें एमएससी नर्सिंग सेकंड ईयर की और एमएससी नर्सिंग फर्स्ट ईयर की, तो उनके एग्जामिनेशन भी यहाँ पे जो सप्लीमेंट्री एग्जामिनेशन है वो नवंबर 2022 में ही जो है वो यहाँ पे होंगे। तो इसके रिगार्डिंग जो भी एग्जामिनेशन फॉर्म है और जो आपका फ़ीस है वो भी आपने इसी सेम एड्रेस पे assistant registrar examination third medical science पे भेज देने हैं अट्ठाईस अक्टूबर 2022 तक। इसी के साथ एचपीयू के अन्य कुछ एक अन्य अपडेट्स की बात करें तो यहाँ पे जो एलएलएम कोर्स के लिए यहाँ पे जो आपका एंट्रेंस टेस्ट होगा उसकी डेट यहाँ पे एचपीयू ने अनाउंस कर दी है। तो एलएलएम के लिए जो एंट्रेंस टेस्ट की डेट है वो यहाँ पे उनतीस अक्टूबर 2022 जो है वो एचपीयू ने जारी कर दी है। तो ये आपकी उनतीस अक्टूबर 2022 डेट रहेगी और आपका जो टेस्ट है वो यहाँ पे जो है वो दोपहर दो बजे जो है वो होगा। इसी के साथ अन्य अपडेट की बात करें तो यहाँ पे एचपीयू ने कुछ एक और अपडेट जो है वो यहाँ पे जारी करे हैं, जिसमें जो है वो जो आपका बीए फर्स्ट ईयर इकाडोल के स्टूडेंट्स हैं उनका यहाँ पे जो पर्सनल कंडक्ट प्रोग्राम होगा उसका व्हाट्सएप लिंक यहाँ पे एचपीयू ने जारी कर दिया है। इसी के साथ जो बीए फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स हैं इसी के साथ सेशन 2022 के उनकी यहाँ पे पर्सनल कंडक्ट प्रोग्राम की जो लिस्ट है वो भी एचपीयू ने जारी कर दी है। और इसी के साथ जो बीकॉम फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स हैं उनका यहाँ पे जो भी पर्सनल कंडक्ट प्रोग्राम होंगे बाय इकाडोल, तो उनका व्हाट्सएप लिंक जो है वो भी यहाँ पे एचपीयू ने जारी कर दिया है। तो ये जो भी आपके नोटिफिकेशन है आप लोग जो है वो एचपीयू की साइट पे जाके नोटिफिकेशन वाले ऑप्शन पे जो है वो चेक कर सकते हो। और दूसरा जो है वो ये सारे नोटिफिकेशन मैं आपको अपने telegram group में अपलोड कर दूंगा, तो वहाँ से जाके भी आप ये सारी इन्फॉर्मेशन चेक जो है वो कर सकते हो। अब नेक्स्ट अगर हम लोग बात कर ले यहाँ पे Himachal Pradesh public service commission की, तो यहाँ पे Himachal Pradesh public service service commission ने जो आपके असिस्टेंट प्रोफेसर कॉलेज कैडेट के एग्ज़ाम होंगे उनका शेड्यूल यहाँ पे जारी कर दिया। तो आपका ये टेंटेटिव शेड्यूल रहेगा स्क्रीनिंग टेस्ट का, तो आपका ये शेड्यूल यहाँ पे जारी हो चुका है। तो जिसमें होम साइंस के जो असिस्टेंट प्रोफेसर उनका एग्ज़ाम यहाँ पे उन्नीस नवंबर, इसी के साथ एजुकेशन के के असिस्टेंट प्रोफेसर्स का एग्ज़ाम यहाँ पे बीस, उसी के साथ जियोलॉजी का ट्वेंटी वन को, साइकोलॉजी का ट्वेंटी टू को, फिलोसफी का ट्वेंटी थर्ड को, म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट का ट्वेंटी फोर को, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का ट्वेंटी फाइव और म्यूजिक वोकल का यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स नवंबर को जो है वो आपके यहाँ पे स्क्रीनिंग टेस्ट जो है वो होंगे। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो नेक्स्ट अपडेट जो है वो आपका Himachal Pradesh staff selection commission Hamirpur से रहने वाला है। तो यहाँ पे स्टाफ सिलेक्शन कमीशन हमीरपुर ने जो है वो कुछ एक नोटिफिकेशन यहाँ पे जारी करे हैं, जिसमें जो है वो आपका motor vehicle inspector post code nine seven nine की यहाँ पे जो आंसर की है वो जारी हो गई है। इसी के साथ veterinary pharmacist post code nine five eight की आंसर की यहाँ पे जो है वो जारी हो गई है। इसी के साथ जो आपका यहाँ पे एक एग्ज़ाम होता है वर्कशॉप इंस्ट्रक्टर आर्किटेक्ट किया जिसका पोस्ट कोड नाइन नाइन सेवन था, उसके रिगार्डिंग यहाँ पे नोटिफिकेशन जो है वो जारी हुआ है। इसी के साथ जो आपका यहाँ पे पोस्ट थी एक copy holder post code nine eight two, इसके रिगार्डिंग भी यहाँ पे एक नोटिफिकेशन जो है वो यहाँ पे हिमाचल प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग ने जारी करा है। इसके साथ जो है वो आपका साइकोलॉजिस्ट कम जो आपका यहाँ पे पोस्ट कोड का एक एग्ज़ाम हुआ था नाइन नाइन फोर का, उसके रिगार्डिंग भी यहाँ पे एक नोटिफिकेशन जो है वो जारी हुआ है। और इसी के साथ पोस्ट जो थी आपकी सैनिटरी यहाँ पे सुपरवाइजर पोस्ट कोड नाइन एट सिक्स, इसके रिगार्डिंग भी यहाँ पे एक नोटिफिकेशन जो है वो पब्लिक यहाँ पे पब्लिक स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने जो है वो जारी करा है। इसके साथ ही आपका वर्कशॉप इंस्ट्रक्टर पेंटर यहाँ पे सॉरी पैटर्न मेकिंग जिसका पोस्ट कोड नाइन नाइन टू था, उसके रिगार्डिंग भी यहाँ पे एक नोटिफिकेशन जो है वो हिमाचल प्रदेश स्टाफ सिलेक्शन ने जो है वो जारी करा है। तो ये सारे नोटिफिकेशन जो है वो आप Himachal Pradesh staff selection commission की वेबसाइट पे जाके चेक कर सकते हो और बाकी जो है वो इसके पीडीएफ मैं अपने telegram group में जो है वो अपलोड कर दूंगा, तो वहाँ से भी आप ये चेक कर सकते हो। अब लास्ट में जो है वो हम लोग बात कर लें H P U B Ed second mop up round counselling की। तो आप लोगों को पता ही है कि पिछले कल जो है वो H P U B Ed second mop up round counselling में एडमिशन लेने की जो थी वो लास्ट डेट थी। तो उसके बाद यहाँ पे अब कितनी सीटें खाली रह गई हैं, तो इसका जो भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन अब वो आपको आज या कल देखने को यहाँ पे मिल सकता है। और अगर वहाँ पे सीट्स खाली रह गई होंगी तो उसके बाद जो है यहाँ पे एक ओपन राउंड या स्पोर्ट राउंड काउंसलिंग जो है वो भी हो सकती है। तो उसके रिगार्डिंग अब आपकी ओपन राउंड या स्पोर्ट राउंड काउंसलिंग होगी या नहीं होगी, वो उसी सिचुएशन में होगी। अगर सेकंड मॉपअप राउंड में यहाँ पे सीटें खाली रह गई होंगी तो अब आपकी एक ओपन या मोप स्पॉट राउंड काउंसलिंग जो है वो कन्फर्म होगी। अगर सीटें खाली नहीं रही हैं फिर उसके बाद इसके चांस जो हैं वो नहीं हैं, उसके बाद वो ये जो ओपन राउंड या स्पॉट राउंड काउंसलिंग है वो नहीं होगी। लेकिन यहाँ पे मोस्ट प्रोबेबली जो है वो आपकी कुछ ना कुछ सीटें खाली रह ही गई होंगी, सभी सीटें अभी सेकंड मॉपअप राउंड में भी जो है वो फिल नहीं हुई हैं। तो अभी जो है इसके रिगार्डिंग अब कितनी सीटें बची हैं, क्या इसका क्राइटेरिया है, क्या इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जब आएगा तभी ये क्लियर होगा और ये नोटिफिकेशन आपको जो है वो विद इन एक या दो दिन में देखने को मिल सकता है। तो जैसे ही नोटिफिकेशन आएगा इसके रिगार्डिंग कुछ भी इन्फॉर्मेशन आएगी मैं आपको यहाँ पे बाय वीडियो इन्फॉर्म कर दूंगा। तो दोस्तों ये थे हमारे आज के कुछ एक अपडेट। अगर आप लोगों को यहाँ पे कोई डाउट है या कोई प्रॉब्लम है तो आप लोग जो है वो मेरे telegram group को ज्वाइन करके मुझे वहाँ पे इनबॉक्स कर सकते हो, जहाँ पे मैं आपके जो भी डाउट है या जो भी आपकी प्रॉब्लम है उसको दूर करने की पूरी कोशिश करूँगा। और अपने टेलीग्राम का जो लिंक है वो मैं आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जो है वो दे दूंगा। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आप लोगों को वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें तथा ऐसे अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहें। धन्यवाद।